हेलो प्यारे बच्चों बच्चों इस वीडियो में हम आपकी Class 6 Englishhoneysuckle उसका last chapter, chapter number 10, the Banyan Tree. Banyan Tree बरगद के पेड़ को बोलते हैं, है ना। तो आपने देखा होगा जो बरगद के पेड़ होते हैं वो उनकी जो ऊपर की जो टहनियाँ होती हैं वो नीचे लटक जाती हैं कुछ समय बाद में। देखो ये मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए आप, है ना। और फिर ये वापस ज़मीन में पहुँच जाती हैं और ये ज़मीन में जड़, जड़ जो है आप जड़ के रूप ले लेती हैं फिर ये। तो ये इतना मजबूत हो जाता है चारों तरफ से कि फिर ये किसी भी आंधी तूफान के द्वारा नहीं टूटता। इस पर बच्चे लटक लटक के खेलते भी हैं। तो ये Banyan Tree है, बरगद का पेड़ है। अब बिफोर यू रीड पढ़ते हैं। Have you seen a mongoose? क्या आपने एक मंगूज को देखा है? मंगूज किसको बोलते हैं? नेवले को बोलते हैं। You have read in lesson 9, आपने लेसन 9 में पढ़ा होगा दैट ए मंगूज की एक जो नेवला होता है कैन फाइट विद, वो लड़ाई कर सकता है, एंड किल ए स्नेक, और एक स्नेक्स को मार भी सकता है, एक सांप को मार भी सकता है। लुक एट द पिक्चर्स, ये जो नीचे पिक्चर्स दी गई हैं, देखो इसमें ये स्नेक है और ये क्या है, मंगूज है, नेवला है। And read the lines given below, और पढ़ो ये जो नीचे लाइंस दी गई हैं इन्हें। The Banyan Tree, बरगद का पेड़। The fight of the cobra and the mongoose is a classic drama often seen in India and the outcome is largely the same. जो लड़ाई है कोबरा के बीच और मंगूज के बीच की, ये एक प्राचीन काल से, एक क्लासिक ड्रामा किसको बोलते हैं, बहुत पुराने समा-, ज़माने से ये एक खेल चलता आ रहा है, एक नाटक चलता आ रहा है, जो कि अक्सर कहाँ देखा जाता है, भारत में देखा जाता है। ऑफन सीन इन इंडिया, जो अक्सर भारत में देखा जाता है। And the outcome is largely the same, और इसका जो परिणाम है, आउटकम का मतलब होता है परिणाम, वो लगभग वही एक जैसा ही होता है। अर्थात इसमें मंगूज जो होता है, नेवला, वो विजय प्राप्त होता है, विजय प्राप्त करता है और स्नेक हार जाता है और स्नेक को वो क्या करता है, मार देता है। The mongoose is not immune to the venomous bite, कि ये जो नेवला है ये इम्यून नहीं है। इम्यून का मतलब होता है किसी के प्रति प्रतिरक्षा रखना, कि ऐसा नहीं है कि ये झेल जाए। वेनोमस बाइट, जो सा-, सांप की जो जहरीली जो काट होती है, जो सांप काटता है जह-, जहर से, उसको वो झेल जाए, ऐसा नहीं कि वो उसको कोई फ़र्क नहीं पड़े मंगूज को। लेकिन जो मंगूज होता है वो बट इज़ फास्टर, वो तीव्र होता है, एंड क्विकर, बहुत जल्दी से, इन मोशन, अपनी गति में, देन द स्नेक, स्नेक की तुलना में, है ना। तो ऐसा नहीं है कि भाई इस जो ये नेवला है इस पे इसकी, इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता इसकी सांप के काटने का। अगर ये सांप इसको काट जाए तो ये मर जाएगा, लेकिन ये जो मंगूज होता है ये सांप की तुलना में ज़्यादा फास्ट होता है। तो जैसे ये इस पर स्ट्राइक करता है, चोट करता है, ये तुरंत दूसरी साइड में चला जाता है और सांप को मुड़ने में थोड़ा सा क्या लगता है, समय लगता है। तो इस तरह से ये वापस मतलब इसकी उछल के जो नेवला है इसकी पहुंच से दूर हो जाता है और इसको थका लेता है। और एक स्थिति ऐसी आती है कि ये सांप जो है ये थक जाता है और ये नेवला इसको पीछे से बाइट कर देता है, काट देता है और इस सांप की जो रीढ़ की हड्डी है उस पर चोट करता है ये, और सांप की जो रीढ़ की हड्डी है वो टूट जाती है और फिर सांप की मृत्यु हो जाती है। The cobra assumes a posture of defence. तो जैसे ही इनका आमना सामना होता है तो ये जो कोबरा है ये ले लेता है एक ऐसी पोस्चर ले लेता है, एक ऐसी स्थिति ले लेता है, डिफेंस की स्थिति, यानी ये सुरक्षा के उसमें आ जाता है, बचाव की मुद्रा में आ जाता है। एक तो होता है अटैक करने वाला और एक होता है खुद को बचाव करने वाला। तो यहाँ पे अटैक करने वाला तो कौन है, नेवला है, और बचाव, खुद का बचाव करने वाला कौन है, सांप है। तो सांप बचाव की मुद्रा ले लेता है and attempts to reach the animal by sweeping strike, और ये इस नेवले के ऊपर, नेवले को पहुंचने ही, नेवले तक पहुंचने की कोशिश कर, कोशिश करता है। स्वीपिंग स्ट्राइक, बहुत ज़बरदस्त एकदम झटके से इसको चोट मारता है। जो सांप है बहुत तेज़ी से इस पर चोट मारता है, लेकिन but the quick moving mongoose, लेकिन जो बहुत जल्दी से उछलने वाला जो मंगूज है, jumps out of the reach, है ना, ये सांप की पहुंच से दूर हो जाता है। एंड क्योंकि सांप उछल नहीं सकता, सांप को क्या है ज़मीन पर ही रहना, अपना एक हिस्सा क्या है उसको ज़मीन पर ही टिका के रखना है, है ना। जो हिस्सा उसने ऊपर उठा रखा है तीन फीट का या जो भी दो तीन चार फीट ऊपर उठा रखा है, सिर्फ इतनी ही दूरी तक वो क्या कर सकता है, चोट कर सकता है। लेकिन मंगूज जो है ये उछल के तीन चार फीट से भी क्या चला दूर दूर चला जाता है। तो इसलिए ये सांप की पहुंच से क्या हो जाता है, दूर हो जाता है, ठीक है ना। तो mongoose jumps out of the reach and comes at the snake, और फिर स्नेक पर दोबारा से चोट मारता है मंगूज फ्रॉम अनदर साइड, है ना, अनदर डायरेक्शन, दूसरी दिशा से, ठीक है ना। तो कहने का मतलब ये देखो कि जैसे ये सांप है, यहाँ से लेके और यहाँ तक, ये माना तीन फुट ऊपर उठा हुआ है, तो ये कितनी फुट तक मार कर सकता है इसको, तीन फुट तक मार कर सकता है, है ना। लेकिन ये क्या करता है, माना पाँच फुट उछल गया पीछे की तरफ, तो ये मार नहीं सकता। लेकिन जैसे ही ये इतनी इस पर चोट मारता है सांप, इतनी देर में ये उछल के फिर क्या होता है, वापस भी आ जाता है, पीछे की तरफ से आ, आ जाता है, फिर सांप पीछे की तरफ करेगा। तो इस तरह से अपनी दिशाएं बदलता रहता है जो नेवला है ये। और जैसे ही इसको मौका मिलता है ये झट पीछे से इस पर क्या करता है, बार करता है, है ना। तो इसकी इसमें रीढ़ की हड्डी में चोट अपने दांतों से काट लेता है और ये सांप फिर धीरे धीरे इसकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है।
Before the snake can get into striking position again, तो सांप दोबारा से चोट मारने की स्थिति में आता है उससे पहले ही क्या करता है, वो वापस दूसरी तरफ उसके चला जाता है। दिस कांस्टेंट मूवमेंट, इस तरह से जो लगातार जो इनकी दल बदली है, ये आगे पीछे होना मंगूज का, टायर्स, ये थका देता है। एंड डिस्करेजेस द स्नेक, ये थका देता है और सांप को क्या करता है, डिस्करेज कर देता है, उसको हतोत्साहित कर देता है। And the mongoose is finally able, और ये जो मंगूज है ये अंत में समर्थ हो जाता है टू लीप इन, एकदम से झटके के साथ उछलने के, क्लोज, सांप के पास एकदम तेजी से आता है ये, एंड बरी इट्स टीथ, और अपने दांतों को गढ़ा देता है, इन द स्नेक्स नेक, सांप की गर्दन में, usually severing joints of its vertebrae, है ना। और जब ये दांत गढ़ाता है उस सांप की पीछे गर्दन में, तो अक्सर सीवियरिंग, सीवियरिंग का मतलब होता है डैमेज कर देता है, the joints of its vertebrae, सांप की जो रीढ़ की हड्डी है उसके जॉइंट्स को क्या करता है, तोड़ देता है। तो एक जॉइंट अगर सांप की रीढ़ की हड्डी का टूट गया तो फिर सांप क्या नहीं कर सकता, मूवमेंट नहीं कर सकता, हिलडुल वो नहीं सकता। तो इस तरह से मंगूज सांप के ऊपर क्या पा, पा लेता है, विजय प्राप्त कर लेता है। The banyan tree, you must have seen a banyan tree, आपने एक बरगद का पेड़ देखा होगा। दिस इज ए स्टोरी, यह एक कहानी है, अबाउट व्हाट ऑथर सॉ, कि जो लेखक ने देखा, एज ए यंग बॉय, जब वो कैसे थे लेखक, तो ये रस्किन बॉन्ड ने लिखी है। किसने लिखी है ये? रस्किन बॉन्ड ने लिखी है। जब वो छोटे बच्चे थे उन्होंने ये चीज़ देखी थी। When he was sitting in an old banyan tree, वो एक पुराने बरगद के पेड़ में बैठे हुए थे ऊपर, इन हिज ग्रैंडफादर्स हाउस, अपने दादाजी के घर। Part one, though the house and grounds belong to my grandparents, अब ये लेखक कह रहे हैं कि यद्यपि वो जो घर था और जो खेल का मैदान था वो मेरे दादाजी का था, बिलोंग टू ग्रैंड पेरेंट्स का मतलब वो मेरे दादाजी का था। The magnificent old banyan tree was mine, लेकिन लेखक कह रहे हैं रस्किन बॉन्ड कि यद्यपि वो जो खेल का मैदान था, ठीक है ना, वो मेरे दादाजी का था, लेकिन जो मैग्निफिसेंट ओल्ड Banyan Tree था, है ना, बहुत ही विशालकाय, मैग्निफिसेंट का मतलब क्या होता है, बहुत ही सुंदर और प्रभावशाली विशालकाय जो बनियन पेड़ बरगद का पेड़ था वो मेरा था, वाज माइन, वो मेरा था। चीफली बिकॉज, मुख्य रूप से इस कारण से कि ग्रैंडफादर, मेरे दादाजी, एट सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी फाइव, उनकी उम्र पैंसठ वर्ष हो चुकी थी, could no longer climb it, अब वो उस पर चढ़ नहीं सकते थे। मेरे दादाजी तो बरगद के पेड़ पर चढ़ नहीं सकते थे, इसलिए वो बरगद का पेड़ मेरा था, भले ही वो जो ग्राउंड था, वो जो गार्डन था, वो किसका था, मेरे दादाजी का था। इट्स स्प्रेडिंग ब्रांचेज, इसकी फैली हुई शाखाएं, which hung to the ground, जो नीचे कहाँ तक लटक जाती हैं, ज़मीन तक लटक जाती हैं, है ना। And look and took root again, और वो वापस से किसका रूप धारण कर लेती हैं, जड़ों का रूप धारण कर लेती हैं। Forming a number of twisting passages, और वो अनेक भूल भुलैया वाले इस तरह से, इस तरह से वो पैसेजेस बना लेते हैं, रास्ता बना लेती हैं वो जड़ें। गेव मी एंडलेस प्लेजर, और ये तो लेखक क्या इन जड़ों से ही उतरते चढ़ते थे, तो ये मुझे बहुत ज़्यादा एंडलेस प्लेजर, ऐसी खुशी देते जो कभी समाप्त नहीं होती है। अमोंग देम वर स्क्विरल्स, अब वहाँ पे कौन-कौन थे, वहाँ पर गिलहरियाँ थीं, एंड स्नेल्स, घोंघे थे, एंड बटरफ्लाइज, और तितलियाँ थीं उस पेड़ के ऊपर। The tree was older than the house, वो जो पेड़ था वो हमारे घर से भी पुराना था। ओल्डर देन ग्रैंडफादर, मेरे दादाजी से भी पुराना था। As old as Dehradun itself, और यहाँ तक कि वो देहरादून जितना ही पुराना था, जितना पुराना देहरादून शहर है उतना, तो ये कहाँ की कहानी है, देहरादून शहर की है। I could hide myself in its branches, इसको बंद कर लो। I could hide myself in its branches, मैं अपने आप को उसकी जो शाखाएं थीं उनके अंदर छिपा सकता था। बिहाइंड थिक ग्रीन लीव्स, मोटी मोटी जो भारी भारी पत्तियां थीं, हरी पत्तियां बरगद की, उनके पीछे मैं छिपा लेता था अपने आप को। And spy on the whole the world below, और नीचे की चीज़ों को, जो नीचे का संसार था, नीचे की चीज़ें थी, उनको मैं ऊपर से ही क्या करता था, झांकता रहता था। वाच सीक्रेटली, गुप्त रूप से मैं नीचे देखता रहता था। अब लेखक बता रहे हैं, my first friend was a small grey squirrel, कि उस बरगद के पेड़ पर मेरी जो सबसे पहली दोस्त थी वो एक छोटी सी भूरे रंग की गिलहरी थी। Arching his back and sniffing into the air, he seemed at first to resent my invasion of his privacy. अब लेखक कह रहे हैं, जैसे आपने देखा होगा ना, तो वो जो गिलहरी होती है वो अपनी जो कमर होती है उसको थोड़ा ऊंचा कर लेती है कई बार, है ना। तो आर्किंग हिज बैक, आर्क का मतलब क्या होता है, इस तरह से ऊपर कर लेना।
घुमावदार बना लेना। तो आर्किंग हिज बैक, अपनी पीठ को घुमावदार बनाते हुए, and sniffing into the air, और हवा में सूंघते हुए, सूं सूं करके सूंघते हुए, ही सीम्ड, वह ऐसी प्रतीत हो रही थी वो गिलहरी, एट फर्स्ट टू रिसेंट, मानो वो मुझे डिसलाइक करती हो। रिसेंट का मतलब क्या होता है? डिसलाइक करना है, है ना, फील एंग्री अबाउट, कि वो मेरे ऊपर क्या है, गुस्सा है और मुझे लाइक नहीं कर रही है। क्यों? My invasion to of his privacy, क्योंकि मैंने उसकी प्राइवेसी में क्या दे दी थी, दखल दे दी थी। इन्वेजन यानी आक्रमण करना, प्राइवेसी यानी निजता, उसकी जो प्राइवेसी है, पहले तो उसी का राज था, अब लेखक भी आ गया वहाँ पे, तो इसलिए उसको क्या लग रहा है, लेखक ऐसा सोच रहा है कि शायद उस गिलहरी को ये लग रहा था कि मैंने उसकी प्राइवेसी में दखल दे दी है, इसलिए वो मेरे से क्या है, क्रोधित है। But when he found that, लेकिन जब उसने पाया, गिलहरी ने पाया कि I did not arm myself with catapult, कि मेरे पास कैटापुल्ट नहीं है, यानी मैं कैटापुल्ट से अपने आप को सज्जित नहीं कर रखा है मैंने, मेरे पास कैटापुल्ट नहीं है। कैटापुल्ट बोलते हैं गुलेल को बोलते हैं। देखो मैं अभी दिखाता हूँ आपको कैटापुल्ट, ये देखिए ये कैटापुल्ट है, है ना। तो एक ऐसे इस तरह की छोटी सी ऐसे ये फॉर्क नुमा लक-, लकड़ी ले लेते हैं और इसमें ये, अ, जो है ना ये ऐसे रबड़ और एक ये दूसरी रबड़, और इसमें इस तरह से यहाँ पे, तो यहाँ पे कोई भी पत्थर या गोली मार के और इस रबड़ को खींचते हैं और इस गोली को काफ़ी दूर तक फेंका जा सकता है और निशाना लगाया जा सकता है, ठीक है ना। तो कई जो शैतान बच्चे होते हैं ऐसे चिड़ियों को भी मार देते हैं इससे। ये कैटापुल्ट है, गुलेल बोलते हैं इसको, गिलोल गुलेल कुछ बोल देते हैं ना। और एयर गन, एयर गन भी एक छोटी गन होती है जो बच्चे, बच्चे रखते हैं उसमें, और उसमें कुछ डार्ट टाइप होती है जिससे किसी को घायल किया जा सकता है, किसी भी छोटे जीव को कुछ दूरी तक। तो जब उसने देखा गिलहरी ने कि मेरे पास ना तो गुलेल है ना ही मेरे पास एयर गन है, तो ही बिकेम फ्रेंडली, वो मेरे से क्या हो गई, दोस्त बन गई मेरी वो। And when I started bringing him pieces of cake and biscuit, और जब मैंने शुरू कर दिया, व्हेन आई स्टार्टेड, जब मैंने शुरू कर दिया, ब्रिंगिंग यानी लाना, उसके लिए केक और बिस्किट के टुकड़े, मैंने उसके लिए केक और बिस्किट के टुकड़े लाना शुरू कर दिया। ही ग्रू क्वाइट बोल्ड, तो वो थोड़ी सी बोल्ड हो गई। And was soon taking morsels from hand, और जल्दी ही वो मेरे हाथ में से उन केक और बिस्किट के टुकड़े चुगने लगी, मेरे हाथ में से ही उनको खाने लगी। अब उसको डर नहीं लग रहा है। Before long he was delving into my pockets, कुछ ही समय, बिफोर लॉन्ग का मतलब ज़्यादा समय नहीं बीता, अर्थात थोड़े समय बाद, थोड़े समय में ही वह मेरे पॉकेट्स में घुस जाती। डेल्व का मतलब क्या होता है, घुस जाना। वो मेरे पॉकेट में घुस जाती। And helping himself to whatever he could find, और जो कुछ भी मेरी जेब में मिलता उस चीज़ को वो बड़े मज़े से ले लेती और खाती।
He was a very young squirrel, वह बहुत छोटी स्क्विरल थी, छोटी गिलहरी थी, यानी गिलहरी का बच्चा था वो। And his friends and relatives, और उसके जो दोस्त थे, मॉर्सेल किसको बोलते हैं, देखो स्मॉल पीसेस ऑफ फूड, जो फूड के उसके केक और उसके जो टुकड़े थे उनको। डेल्विंग का मतलब था गोइंग डीप इनटू, गहरे घुस जाना। तो वो बहुत छोटी यंग स्क्विरल थी और उसके जो दोस्त और रिलेटिव्स जो थे, देखो ये यहाँ पे दिखाया था, ये ये गिलहरियाँ हैं, है ना, एक गिलहरी ये आ गई इसके पास में, तो ये इसके हाथ ये खिला रहा है इसको, ये केक ले रखा है इसने, है ना, ये बिस्किट ले रखी है। प्रोबेबली थॉट हिम फुलिश, और जो उसके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स जो थे उस छोटी गिलहरी के जो दोस्त और उसके जो सगे संबंधी थे, वो उसको मूर्ख समझ रहे थे। एंड हेड स्ट्रॉन्ग, और थोड़ी सी ज़्यादा ही अति उत्साही समझ रहे थे फॉर ट्रस्टिंग ए ह्यूमन, क्योंकि वो क्या कर रही थी, एक आदमी के ऊपर भरोसा कर रही थी। तो उन्हें लगता था कि ये आदमी क्या कर सकता है, इसको चोट पहुंचा सकता है, इसको नुकसान पहुंचा सकता है, ठीक है ना। हेड स्ट्रॉन्ग का मतलब पागल, मूर्ख, जंगली, ऐसे। इन द स्प्रिंग, बसंत के मौसम में, when the banyan tree, जब जो बरगद का पेड़ है, was full of red figs, जब उस पर लाल लाल गोल आ जाते हैं, गोल दिखाता हूँ मैं आपको, उसका फल होता है ये बरगद का, ये देखिए इस तरह से, पहले तो ये ग्रीन होते हैं, ठीक है ना, और फिर बाद में क्या हो जाते हैं, ये पक जाते हैं, अंदर से लाल हो जाते हैं ये, तो इनको फिग्स बोलते हैं। तो ये इसका बरगद का क्या है, फल है ये। तो जब बसंत के मौसम में जब पूरा बरगद का पेड़ उस पर लाल लाल ये जो गोल हैं ये लद जाते हैं, उस समय बर्ड्स ऑफ ऑल काइंड्स, हर तरह के पक्षी, would flock into its branches, इसकी शाखाओं पर आके धमाचौकड़ी करते हैं, आके बैठ जाते हैं। कौन कौन? द रेड बॉटम्ड बुलबुल, है ना, लाल पेट वाली बुलबुल। लाल पेट का मतलब नीचे से थोड़ा सा क्या होता है उसका, लाल दिखती है वो, नहीं ये नहीं है, रेड बॉटम्ड बुलबुल, ये रहा देखो, ये इसका नीचे से क्या है, ये वाला हिस्सा लाल है, तो ये रेड बॉटम्ड बुलबुल है। और कौन कौन से पक्षी आते थे? चीयरफुल एंड ग्रीडी पैरट्स, खुश खुश नुमा और ग्रीडी यानी लालची, लालची क्यों क्या है, उनको बहुत ज़्यादा गोल खाना चाहते हैं वो, ऐसे तोते, मायना, है ना, मैना जो होती है, मैना ये भी एक पक्षी है, ये मैना है, है ना, जिसको बोर्या बोलते हैं।
मैना और क्रोज, ये तो कौवे तो आप जानते ही हैं। स्क्वेबलिंग है ना, जो लड़ते झगड़ते रहते थे वो पक्षी। स्क्वेबल का मतलब क्या होता है? लड़ना झगड़ना, चूं चूं ची ची करना। विद वन अनदर, एक दूसरे से। तो जब बरगद के पेड़ पर बसंत ऋतु में खूब सारे गोल पक जाते थे, उस समय अनेक तरह के पक्षी, लाल बॉटम वाली बुलबुल, चीयरफुल और क्या नाम है तोते, मैना, कौवे, और ये आके वहाँ पे क्या करते थे, आपस में झगड़ा करते थे, ची चू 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 करते थे। ड्यूरिंग द फिग सीजन, उस फिग सीजन में, गोल वाले सीजन में, the banyan tree was the noisiest place in the garden. Garden के अंदर ये जो बरगद का पेड़ था ये सबसे ज़्यादा इस पे आवाज़ें आती रहती, चहल पहल रहती थी, सबसे ज़्यादा आवाज़ इसी पेड़ पे से आती थी। Half way up the tree, पेड़ की आधी ऊंचाई पर, I had built a crude platform, मैंने एक काम चलाऊ प्लेटफॉर्म बना लिया था। Where I would spend the afternoon, जहाँ पर कि मैं अपनी दोपहर बिताया करता था, दोपहर का समय बिताया करता था, लेखक बोल रहे हैं। <clears throat> When it was not too hot, जब ज़्यादा गर्मी नहीं होती थी। I could read there, मैं वहाँ पर पढ़ता था। प्रॉपिंग माई सेल्फ, अपने आप को टेक लगा के। प्रॉपिंग का मतलब होता है जैसे ये माना कोई दीवार है, इसके सहारे आप यहाँ पे बैठ जाते हो पीठ लगा के, तो आपने दीवार के सहारे प्रॉप कर रखा है अपने आप को। तो ऐसे ही पेड़ है, तो ये जो बरगद का पेड़ था, ठीक है ना, ये जो बरगद का पेड़ था उसकी जो अनेक प्रकार की ये शाखाएं, जो टहनियाँ थीं, तो यहाँ पे किसी एक ब्रांच के सहारे अपनी पीठ को लगा के, है ना, और वो पे बैठ जाते थे और पढ़ते थे। Against the tree with a cushion from the living room, और अपने घर से क्या लेते, तकिया ले आते थे ये, है ना, एक मसंद या तकिया ले आते थे। और क्या पढ़ते थे, ट्रेजर आइलैंड, ये भी किताब का नाम है। हकलबेरी फिन, ये भी किताब का नाम है। And the story of doctor Dolittle, ये भी एक कहानी की बुक है। ये were some of the books, books, ये कुछ किताबें थीं that made up my banyan tree library, जो मेरी बरगद के पेड़ वाली लाइब्रेरी का हिस्सा थीं। तो इन किताबों को मैं वहाँ पे पढ़ता था। When I did not feel like reading, जब मुझे पढ़ने की इच्छा नहीं होती थी, I could look down through the leaves, तो मैं उन पत्तियों से नीचे देखता था। एट द वर्ल्ड बिलो, नीचे के संसार पर जो नीचे की चीज़ें थीं उनको झांकता था। And on one particular afternoon, और एक विशेष दोपहर, किसी एक दिन की एक दोपहर, विशेष दोपहर, I had a grand stand view. Grand stand का मतलब क्या होता है, बिल्कुल साफ दिखने वाला, बिल्कुल बिल्कुल क्लियर दिख जाए, इस तरह का मुझे साफ साफ दृश्य दिखाई दे रहा था। Of that classic of Indian wilds, जो भारतीय जंगली जीव होते हैं उनका वही पुराना नाटक, कौन से वाले नाटक की बात करना चाह रहे हैं लेखक? वही नेवला और सांप की लड़ाई का। उसका एक मुझे क्लियर दृश्य दिखाई दिया। वो दृश्य क्या था? A fight between a mongoose and a cobra, नेवले की और एक कोबरा सांप की लड़ाई का। अब उसका ये लेखक वर्णन करेंगे। Part two. The warm breezes of approaching summer had sent everyone including the gardener into the house. अब क्या है, बरसात आने वाली ही है, तो जब बरसात आने वाली होती है तो गर्मी जो है ना बड़ी चिपचिपी गर्मी होती है, उमस वाली गर्मी होती है, तो वैसी ही गर्मी का समय था, है ना। और इस, इस तरह की गर्मी ने हर किसी को कहाँ भेज दिया था, घरों के अंदर भेज दिया था। और यहाँ तक कि जो गार्डनर था, माली था, वो भी अंदर घर में था, यानी अर्थात बाहर कोई भी लोग दिखाई नहीं दे रहे थे। मैं किस पे था? ऊपर बरगद के पेड़ पे था। I was feeling drowsy myself, मैं भी नींद महसूस कर रहा था, मुझे भी नींद सी आ रही थी। वंडरिंग, और मैं सोच रहा था, if I should go to the pond, कि या तो मैं पॉन्ड पे चला जाऊँ, कि क्या मैं पॉन्ड पे चला जाऊँ, तालाब पे चला जाऊँ, एंड हैव ए स्विम, और तैरूं विद रामू, रामू के साथ, एंड द बफेलोज, और भैंसों के साथ, क्योंकि तालाब में बच्चे भी नहाते तैरते हैं और भैंसें भी तैरती रहती हैं। तो क्या तो लेखक सो, सोच रहे हैं कि इतनी गर्मी का मौसम है, कोई भी नज़र नहीं आ रहा, तो क्या मैं राम तालाब पे चला जाऊँ और वहाँ रामू और अन्य जो भैंसें हैं उनके साथ तैरूं, ऐसा सोच रहे थे वो। व्हेन आई सॉ, उसी समय मैंने देखा, a huge back black cobra, एक विशालकाय काला कोबरा सांप, ग्लाइडिंग आउट, रेंग कर बाहर निकल रहा था, of a clump of cactus, नागफनी के जो झुंड था, नागफनी के पौधों का जो झुंड था, उसमें से वो रेंग के बाहर आ रहा था cobra. At the same time, उसी समय, ए मंगूज इमर्ज्ड, एक नेवला भी प्रकट हो गया, फ्रॉम द बुशेस, झाड़ियों में से, and went straight for the cobra, और वो सीधा किसके पास पहुँच गया? कोबरा के पास पहुँच गया। In a clearing beneath the banyan tree, banyan जो पेड़ था, बरगद का पेड़ था, उसके नीचे क्या था? बिल्कुल साफ जगह थी, है ना। इन ब्राइट सनशाइन, और सूरज चमक रहा था, यानी बिल्कुल स्पष्ट दिखाई देता, दिन का समय था। They came face to face, वो एक दूसरे के सामने आ गए। The cobra knew only too well, cobra बहुत अच्छी तरह से जानता था, दैट द ग्रे मंगूज, कि ये जो भूरे रंग का नेवला है, थ्री फीट लॉन्ग, जिसकी लंबाई कितनी है, तीन फीट ही है, वाज ए सुपर फाइटर, ये बहुत शानदार लड़ाकू है। क्या है ये? बहुत ही ज़बरदस्त लड़ाकू है।
क्लेवर, चतुर है, एंड एग्रेसिव, और बहुत ज़्यादा आक्रामक है। कोबरा सांप जो है इस बात को अच्छी तरह से जानता था। बट द कोबरा टू, लेकिन जो सांप था वह भी वाज ए स्किलफुल, वो भी बड़ा कर्तव्यबाज था, एंड एक्सपीरियंस्ड फाइटर, और वो भी एक अनुभवी लड़ाकू था। ही कुड मूव स्विफ्टली, वो बहुत तेज़ी से मूव कर सकता था। स्विफ्टली यानी तेज़ी से, तेज़ी से मूव कर सकता था। एंड स्ट्राइक, और चोट मार सकता था, with the speed of light, प्रकाश की गति से, यानी बहुत तेज़ी से चोट मार सकता था। सांप भी स्पेशल तरह का वो कोबरा था। एंड द सैक्स, और जो बोरे थे, behind his long sharp fangs, है ना, उसके लंबे नुकीले दांतों के पीछे जो थैलियां थीं, सैक्स का मतलब होता है बोरा या थैली। ऐसे बताते हैं कि जो सांप होता है ना, इसके मुंह में, इसके दांतों के पीछे क्या होती है, जहर की थैलियां होती हैं, है ना। Were full of deadly poison, वो एक बहुत भयानक जहर से भरी हुई थी। जो थैलियां थीं उसकी, वो उसकी दांतों के पीछे भरी हुई थी। इस प्रकार का वो कोबरा था। It was to be a battle of champions, ये जो लड़ाई होने जा रही थी, ये ऐसा प्रतीत हो रहा था कि ये दो चैंपियंस का बैटल है, दो चैंपियंस के बीच लड़ाई होने जा रही है। हिसिंग डिफाइंस, डिफाइंस का मतलब होता है बचाव की मुद्रा में। सांप बचाव की मुद्रा में आ गया और फूं फूं करने लगा। हिसिंग का मतलब होता है फुफकार मारने लगा। हिज फॉर्क्ड टंग, उसकी जीभ कैसी है, जीभ में कट हो रखा है ऐसे, है ना, आगे से दो मुही, दो मुही जीभ। देखो मैं दिखाता हूं आपको भी। सांप की जीभ कैसी थी, दो मुही जीभ थी। ये रहा, देखो आप, ये सांप है और ये क्या है इसकी, ये जीभ है, है ना, और इसके ये आगे से क्या है, इसमें दो मुंह, दो मुंह की हो जाती है, लपलपाता है फिर इसको, ये तो फॉर्क टंग बोलते हैं इसको। डार्टिंग इन एंड आउट, उसकी जो दो मुही जीभ थी वो अंदर बाहर हो रही थी, कभी वो अंदर कर रहा था, कभी बाहर निकाल रहा था। कोबरा जो था, the cobra raised three of his six feet off the ground. तो ये जो कोबरा था ये छः फीट लंबा था, तो इसने तीन फीट अपने आप को क्या कर लिया, जमीन से ऊपर उठा लिया। एंड स्प्रेड हिज ब्रोड, और उसने फैला लिया अपना चौड़ा स्पेक्टिकल्ड हुड, बड़ा शानदार दिखने वाला जो फन था, हुड किसको बोलते हैं, फन को, उसने अपना फन फैला लिया। तीन फुट ऊंचा हो गया छह फुट में से, और अपना फन उसने फैला लिया।
The mongoose bushed his tail. अब मंगूज जो था उसने भी अपनी जो पूंछ थी वो फड़फड़ाई, है ना। मंगूज नेवले ने अपनी पूंछ फड़फड़ाई। The long hair on his spine stood up, और जो नेवले की जो शरीर था उसके ऊपर बाल होते हैं वो उन, उसने वो बाल खड़े कर लिए, यानी वो भी क्या कर रहा है, लड़ाई की मुद्रा में आ रहा है। दो द कॉम्बेटेंट्स, कॉम्बेटेंट्स किसको बोलते हैं, प्रतिद्वंदी। तो यहाँ पर दो प्रतिद्वंदी कौन है, सांप और नेवला, जो लड़ाई लड़ रहे हैं, दो पहलवान। दो द कॉम्बेटेंट्स, यद्यपि जो प्रतिद्वंदी हैं, were unaware of my presence in the tree, उनको पता नहीं था कि मैं पेड़ पे से ऊपर इनको देख रहा हूं, वो अनअवेयर थे, उनको मेरी उपस्थिति का आभास नहीं था। They were soon made aware of the arrival of two other spectators, लेकिन जल्दी ही उन्हें पता चल गया आगमन का दो अन्य दर्शकों के। अब वहां पर दो अन्य दर्शक और आ गए, मेरा तो पता नहीं था उनको दोनों को, नेवले को और सांप को, लेकिन दो दर्शक और आ गए जिनका कि उन दोनों को पता चल गया। और वो दो दर्शक कौन थे? वन वाज ए मैना, एक तो मैना थी, बोर्रिया थी, and other a jungle crow, और दूसरा जंगल का कौआ था। They had seen these preparations for battle, उन्होंने देखा कि इन दोनों में युद्ध की तैयारियां हो रही हैं। And had settled on the cactus, और वो किस पे जा बैठे, दोनों नागफनी के पौधों पे जा बैठे। टू वॉच द आउटकम, युद्ध का परिणाम देखने के लिए कि कौन जीतता है कौन हारता है, वो जाके कैक्टस पे बैठ गए। तो देखो यहाँ पे ये दिखा रखा है, ये कैक्टस नागफनी के पौधे हैं ये देखो, ये तो क्रो है और ये क्या है, मैना है, और ये सांप है, ये स्क्विरल है, और ये लेखक हैं। ये कौन है, लेखक हैं जो कहाँ पे बैठे हुए हैं, बरगद के पेड़ की डाली पे बैठे हुए हैं। Had they been content only to watch, all would have been well with both of them. अब लेखक कह रहे हैं कंटेंट का मतलब संतोष करना, कि काश यदि वो सिर्फ देखने में ही संतोष कर लेते, दूर से चुपचाप बैठ के देखने में ही संतोष कर लेते, all would have been well, तो सब कुछ ठीक होता, विद बोथ ऑफ देम, उन दोनों के साथ सब कुछ ठीक होता अगर वो मात्र देखने तक ही सीमित रहते। लेकिन उन्होंने देखा ही नहीं, वो उन्होंने फटे में पैर भी दे दिया, यानी वो खुद अपनी टांग भी उन्होंने उसमें फंसा दी उनकी लड़ाई में। अब देखेंगे आगे क्या होता है। The cobra stood on the defensive, ये जो कोबरा था वो खड़ा हो गया बचाव की मुद्रा में। Swaying slowly from side to side, धीरे धीरे वो अपने फन को इधर उधर, एक तरफ कभी दूसरी तरफ हिला रहा है। Trying to mesmerise the mongoose, वो उस नेवले को मैस्मराइज करने की कोशिश कर रहा है। मैस्मराइज मतलब भूल भुलैया में डालना।
Into making a false move, कि ये गलती करे, सांप उसको भूल भुलैया में डालने की कोशिश कर रहा है कि ये जो नेवला है ये क्या करे, गलत चाल चल जाए तो मैं इसको डस लूं। बट द मंगूज, लेकिन जो नेवला था, knew the power of his opponents, वह जानता था शक्ति को, ताकत को, अपने उस विरोधी सांप की, किसकी ताकत को, ग्लासी, कांच जैसी चमकती हुई, अनविंकिंग, है ना, बिना झपकने वाली आंखों की ताकत को वो जानता था नेवला। And refused to meet them, और उसने आंख मिलाने से इनकार कर दिया, अर्थात उसने सांप की सांप की आंखों से आंख मिलाने का उसने रिफ्यूज कर दिया। किसने? मंगूज ने, नेवले ने। उसने उससे नज़र नहीं मिलाई। इंस्टीड, बल्कि ही फिक्स्ड his gauge, उसने अपनी जो नज़र थी वो गढ़ा दी, एट ए पॉइंट, एक ऐसे बिंदु पर, just below the cobra's hood, cobra के फन के नीचे, अर्थात वो आंखों से आंखें नहीं मिला रहा नेवला जो है वो। एंड ओपनड द अटैक, और उसने अपना वार किया। Moving forward quickly until he was just within the cobra's reach, आगे बढ़ते हुए, तेजी से आगे बढ़ते हुए, जब तक कि he was just within the cobra's reach, कि वो किसकी पहुंच में आ जाए, कोबरा की पहुंच में आ जाए। उसी समय द मंगूज, मंगूज ने मेड ए प्रिटेंडेड मूव, उसने एक जान के चाल चली, वन साइड, एक तरफ, जैसे होता है ना भाई मुड़ा तो इधर की तरफ है ना, मुंह तो इधर की तरफ कर रखा है, होता है ना कई बार जैसे मुंह इधर की तरफ कर रहा है और चल इधर की तरफ रहा है उल्टी दिशा में, ठीक है ना, तो ये प्रिटेंडेड मूव कहते हैं, है ना, यानी हाव भाव ऐसे बना रहा है कि इधर इस डायरेक्शन में जाएगा, लेकिन एकदम फट से पाला बदल के इधर की तरफ आ गया, तो इसको प्रिटेंडेड मूव बोलते हैं। इमीडिएटली, तुरंत ही द कोबरा स्ट्रक, है ना, तो जैसे ही उसने इस दर की तरफ करने की कोशिश की तो कोबरे ने क्या किया, स्ट्रक मारा, स्ट्राइक मारी उसने, चोट मारी। His great hood came down so swiftly, उसका जो बहुत बड़ा फन था वो नीचे की तरफ बहुत तेजी से आया। सांप का फन जो था कोबरा का वो नीचे की तरफ बहुत तेजी से आया। दैट आई थॉट, तब मैंने सोचा, मैंने सोचा nothing could save the mongoose, के अब इस मंगूज को कोई बचा नहीं सकता, क्योंकि इतनी ज़बरदस्त तरीके से, अभी मैं आपको एक वीडियो दिखाऊंगा, इसमें आप देखोगे कि सांप जिस तरह से स्ट्राइक करता है तो ऐसा लगता है कि इसने नेवले को काट लिया होगा, लेकिन नेवला उछल के दूर चला जाता है।
बट द लिटिल फेलो, लेकिन वो जो छोटा जानवर था, मंगूज जो था, नेवला था, जंप नीटली, बड़ी सफाई से एकदम उछला, टू वन साइड, एक और, एंड डार्टेड इन, और डार्टेड मतलब होता है moved in as swiftly as cobra, और उतनी ही तेजी से उछला, मूव किया उसने जितना कि कोबरा ने किया था। Biting the snake on the back yellow, और उसने सांप को पीछे से काट लिया। And darting away again out of reach, और काट के फट से फिर वापस दूसरी दिशा में चला गया। At the same moment that the cobra struck, अब उस क्षण, उसी क्षण जब कोबरा ने क्या मारी थी, स्ट्राइक किया था उसको, the crow and the myna, कौआ और जो मैना थी, हर्ल्ड देमसेल्व्स एट हिम, वो उसके ऊपर हर्ल करने लग गए, है ना, उसके ऊपर जाके और चूं चूं ची ची करने लग गए। होता है ना जैसे पक-, कई बार आपने देखा होगा नीचे कोई, अ, जीव आ जाता है, जैसे कोई बिल्ली आ गई है ना, तो ऊपर जो पक्षी है ना उसको घेर लेते हैं और चूं चूं ची ची चा चा करते रहते हैं उसको चारों तरफ से, तो उसको हर्ल बोलते हैं। Only to collide heavily in mid air, है ना, और बस वो आपस में क्या है, हवा के दौरान ही एक दूसरे से भिड़ जाते हैं जो पक्षी होते हैं वो। Shrieking, shrieking insults at each other, they return to the cactus plant. अब चूंकि वो टकरा गए तो एक दूसरे को गालियां देते हुए वो पक्षी <laughs> वापस से अपने उसी कैक्टस प्लांट पे क्या होते हैं, लौट आते हैं। A few drops of blood glistened on the cobra's back. अब चूंकि उसने, मंगूज ने उसको पीछे से क्या कर लिया था, बाइट कर लिया था सांप को, तो एक छोट थोड़ी सी बूंदें चमक रही थीं कोबरा की पीठ पर। The cobra struck and missed, cobra ने चोट मारी और मिस हो गया, है ना। अच्छा देखो, अभी मैं आपको ये वीडियो दिखाता हूँ इसका।
Black mambas have very few enemies in the wild, but she's about to meet her nemesis,
ये कोबरा है, देखो ये जीभ को लपलपा रहा, ये मंगूज है, नेवला।
the slender mongoose, a notorious snake killer. They may look like featherweights in the ring, but these are two of the most lethal predators on the planet. The mongoose has razor-sharp teeth and lightning speed. But one bite from a mamba can kill 15 grown men. So imagine what it can do to a 5-pound mongoose.
सांप जैसे ही चोट मारता है तो ऐसा लगता है कि बचेगा नहीं ये।
The mamba is lethal, but she's not tough.
लेकिन वो फट से उसकी पहुँच से दूर चला जाता है।
She relies on her venom to sedate her victims and immobilize their weapons. Here's the kicker. The mongoose has an antidote to her potion. The toxins in snake venom attach to chemical receptors in their victims and block communications between nerves and muscles. Mongoose receptors have mutated so that venom simply bounces off the muscle cells. He's literally immune to danger. The mongoose MO is to dance circles around his prey until it's exhausted. And then the kill shot. One swift snap to the back of the head, and the spine is severed.
कर दिया इसको घायल, सांप को काट लिया पीछे से, और रीढ़ की हड्डी जैसी टूट, रीढ़ की हड्डी में जैसी चोट लगेगी फिर वो मूव नहीं कर सकता, फिर उसको मुँह पे से इसको और मार देता है।
The snake's still alive, but paralyzed.
ये पैरालाइज हो गया ये सांप जो है।
Her muscles twitch, but her bite is gone.
ये लो,
For the mongoose, the reward outweighs the risk.
ये लो, अब इसको लेके झाड़ियों में चला जाएगा।
A 7-foot snake is a hearty meal for a pint-sized predator.
The cobra struck and missed. Cobra ने वापस से चोट मारी और उसकी चोट जो थी वो उन मंगूज को मिस कर गई, नहीं लग पाई। Again the mongoose sprang aside. दोबारा से जो नेवला था वो एक और उछला, जंप्ड इन द, और, और उछला और उसको बिट और काट खाया। Again the birds dived at the snake. अब ये फालतू में बीच में टांग अड़ा रहे हैं दोनों पक्षी जो हैं ये, है ना, मैना और क्रो जो हैं, ये दोनों पक्षी एक बार वापस से डाइव किया इन्होंने ऊपर, उसके ऊपर आके उन जो दोनों की लड़ाई हो रही थी वहाँ पे, और हुआ क्या, bumped into each other instead, और खुद ही एक दूसरे से टकरा गए दोनों पक्षी। And return shrieking to the safety of the cactus, और वापस से ची ची चू चू करते हुए अपनी सुरक्षा का ध्यान रखते हुए वापस से कहाँ पहुँच गए, कैक्टस के प्लांट पे पहुँच गए। The third round followed the same course with one dramatic difference. अब ये जो तीसरा जो राउंड चल रहा था उनकी लड़ाई का, उसमें भी वैसा ही था, बस एक थोड़ा सा रोम-, रोमांटिक ड्रामेटिक अंतर उसमें आ गया, एक नाटकीय अंतर आ गया। क्या अंतर आया? The crow and the myna, कौवा और जो मैना थे वो still determined to take part in the proceedings, अभी वो डिटरमाइंड थे, दृढ़ निश्चयी थे हिस्सा लेने में, इन द प्रोसीडिंग्स, उस लड़ाई में अभी भी वो अपना हिस्सा लेने के लिए हिस्सा लेना चाह रहे थे वो। डाइव्ड एट द कोबरा, और वो किसके ऊपर? कोबरा के ऊपर डाइव किया उन्होंने। तो देखो अब उनको पता है दोनों को कि <laughs> कोबरा घायल हो गया है, है ना, तो मरते हुए को दूसरा लोग मारते हैं। जैसे कोई पिट रहा होता है ना, दूसरे लोग जिन्होंने आज तक किसी को नहीं पीटा हो तो वो भी अपना हाथ साफ कर लेते हैं उसके ऊपर, बेचारे के ऊपर, ठीक है ना। तो वैसे ही अब इनको पता चल गया कि ये सांप घायल हो गया है, ठीक है ना। तो ये दोनों पक्षी भी क्या कर रहे हैं, उसके ऊपर डाइव कर रहे हैं, कोबरा के ऊपर, कोबरा के ऊपर झपट रहे हैं। बट दिस टाइम, लेकिन इस बार they missed each other as well as their mark, है ना। इस बार उन्होंने अपनी जो निशाना था वो चूक गया उनका पक्षियों का। और हुआ क्या, द मैना फ्लू ऑन, जो मैना थी वो तो उड़ गई, एज रीच्ड इट्स पर्च, उनमें आपस में टक्कर हो गई वो हवा के अंदर ही दोनों में। तो मैना तो संभल गई और जाके बैठ गई अपनी उस पर कैक्टस की डाली पे बैठ गई, पर्च डाली पे बैठ गई। बट द क्रो, लेकिन कौआ try to pull up in mid air, उसने अपने आप को बीच हवा के दौरान उड़ने की कोशिश की, खींचने की कोशिश की, एंड टर्न बैक, और पीछे की ओर मुड़ा। इन द सेकेंड, और उसी क्षण, that it took the bird to do this, जैसे ही उस पक्षी ने वापस मोड़ लिया अपने आप को, उसी समय cobra whipped his head back, cobra ने अपना सिर पीछे की तरफ जोर से झटका मारा कोबरे ने, क्योंकि वो तो उससे नेवले से लड़ाई कर रहा था, उसको इनका पता था नहीं। And struck with great force, और उसने बड़ी जोरदारी से चोट मारी। His snout, snout किसको बोलते हैं? The nose and mouth of an animal, ठीक है ना, उसकी जो नाक और मुंह वाला जो हिस्सा होता है उसको स्नाउट बोलते हैं। Thudding against the crow's body, और धड़ाम से उसको क्रो की जो शरीर था उस पर चोट मारी सांप ने। आई सॉ, मैंने देखा, bird flung nearly twenty feet across the garden, कि वो जो पक्षी था, कौवा था, बीस फीट जाके दूर पड़ा उस गार्डन में। It fluttered about for a while then lay still, थोड़ी देर के लिए वो फड़फड़ाया और बाद में शांत हो गया, अर्थात मर गया वो। The myna remained on the cactus plant, मैना अभी भी कैक्टस प्लांट पे बैठी हुई थी। एंड वेन, और जब, देखो ये कौवा गिर गया इस सांप के जहर से, क्या हो गया, ये घायल हो गया। The snake and the mongoose return to the fight, तो वापस से स्नेक और मंगूज थे वो अपनी लड़ाई पर लौट आए। Very wisely decided not to interfere again, है ना। उस समय मैना ने बड़ी बुद्धिमानी पूर्वक निश्चय किया कि अब मैं इनकी लड़ाई में इंटरफेयर नहीं करूंगी, दखल नहीं दूंगी, अपनी टांग नहीं फंसाऊंगी। द कोबरा वाज वीकनिंग, अब चूंकि देखो मैंने बताया था ना कि कोबरा जो होता है वो इतने ज़्यादा समय तक मूवमेंट नहीं कर सकता, तो वो थकने लग गया, कमज़ोर हो रहा है वो। एंड द मंगूज, लेकिन जो नेवला है, walking fearlessly up to it, है ना, बड़े निर्भयतापूर्वक उसकी ओर आ जा रहा है। Raised himself on his short legs, उसने अपने आप को अपने छोटे सी टांगों के ऊपर उठाया नेवले ने।
And with a lightning snap, और जैसे तेज बिजली कड़कती है उसकी तरह बहुत तेजी से had the big snake by the snout, है ना, उसने उस सांप को पीछे की गर्दन से पकड़ लिया, ठीक है ना, एक तरह से दांत गढ़ा के उसको पकड़ लिया। The cobra writhed and lashed about in a frightening manner, है ना, अब कोबरा जो है वो रिद कर रहा है, रिगल रहा है, है ना, इस तरह से कुंडली बना रहा है, ऐसे इस तरह से कुंडली बना रहा है वो, एंड लेस्ड और लेस कर रहा है, एक तरह से चोट मारने की कोशिश कर रहा है, अबाउट इन फ्राइटनिंग मैनर, डर, डरती हुई स्थिति में, है ना, लिपट के उसको मारने की कोशिश कर रहा है, है ना। अब वो ये ना, आदमी जब कोई भी जीव हुआ मरने की स्थिति में आता है तो वो जो भी संभव हो सकता है उससे वो बच, अपने आप को बचाने की कोशिश करता है। एंड इवन कॉइल्ड इटसेल्फ, और यहाँ तक कि उसने अपने आप को लपेटने की कोशिश की मंगूज के चारों ओर, बट टू नो अवेल, लेकिन कुछ भी उसका फायदा नहीं हुआ, अर्थात वो सांप जो था वो हार गया ये जंग। The little fellow hung grimly on, तो लिटिल फेलो किसको लिए बोला गया है? मंगूज के लिए। हंग लटका लिया उसने, ग्रिमली ऑन तो हैंग ऑन है ये, है ना, हैंग ऑन मतलब तेजी से पकड़ लेना, टाइटली पकड़ लिया उसने उसको, सांप को। Until the snake had ceased to struggle, जब तक पकड़े रहा उसने, जब तक कि सांप ने स्ट्रगल करना बंद ना कर दिया, हिलना डुलना बंद ना कर दिया। He then smelt along its quivering length, तब उसने, अब जैसे वो छटपटाता है ना ऐसे, तो इस तरह से सांप क्या कर रहा है, छटपटा रहा है, तो उसने थोड़ा सा छटपटाती हुई उसकी बॉडी के ऊपर सूंघा, gripped it round the hood, और उसको उसके फन से पकड़ा, and dragged into the bushes, और उसे झाड़ियों में घसीट के ले गया। The myna dropped cautiously to the ground, और जो मैना थी अब उस कैक्टस के पौधे से कहाँ आ गई, जमीन पे आ गई। होप्ड अबाउट, इधर उधर फुदकने लगी। पियर्ड इनटू द बुशेस, झाड़ियों में झांकने लगी। फ्रॉम ए सेफ डिस्टेंस, एक सुरक्षित दूरी से, थोड़ा दूर से ही झांकने लगी। एंड देन, और तब, विद ए श्रिल क्राई, तेजी से चीखते हुए, चूं चूं करते हुए, और क्या बोली, कॉन्ग्रेचुलेशंस बोलते हुए फ्लू अवे, उड़ गई। तो ये किसने लिखी है, रस्किन बॉन्ड ने लिखी है। तो प्यारे बच्चों, मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और देखो आज आपका ये सारे लेसन मैंने दसों लेसन का हिंदी अनुवाद कर दिया है, है ना बच्चों। अब देखो कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि सर क्वेश्चन आंसर तो कराते ही नहीं है, है ना बेटा। देखो सारी चीज़ें मैं ही करा दूंगा तो कुछ आप लोग भी तो मेहनत करोगे ना। और फिर क्या होता है कि सारा सब कुछ पका पकाया माल मिल जाता है ना, तो फिर बच्चे क्या है खुद से कोशिश नहीं करते हैं, है ना। तो अगर आप अच्छी तरह अच्छी तरह से इसको समझ लोगे तो खुद भी क्वेश्चन आंसर बनाने की कोशिश कर सकते हैं, तो उससे आपको खुद को फ़ायदा होगा। तो आपको अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे कमेंट करके बताएं और सबसे ज़्यादा खुश रहें। गॉड ब्लेस यू प्यारे बच्चों।